हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. आज बहुत ही इंपॉर्टेंट पहलुओं के ऊपर बात करने के लिए ये वीडियो बनाया है मैंने। अगर आप बहुत दिनों से conceive karne के लिए ट्राई कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आप अपने हर जत्न कर रहे होंगे, हर प्रयत्न कर रहे होंगे और कई बार तो आप डॉक्टर से भी मिल के आते हैं। तो जो डॉक्टर्स होते हैं वो आपको इतनी ज़्यादा प्राइवेट सीक्रेटली बात नहीं करते हैं। उन वो सारे जो पहलुएँ होती हैं जो कि आपके ओवल्यूशन से जुड़ी होती हैं, चाहे जो आपकी मेडिकेशन होती हैं, आपकी रिपोर्ट्स होती हैं, उनके ऊपर बातें होती हैं। लेकिन बेडरूम में जाने के पहले आपको कोई भी इंस्ट्रक्शन या फिर कोई भी ऐसी बातें कोई भी डॉक्टर आपको नहीं बताता है। वो आज इस वीडियो में मैं आपको खुल के बहुत सारी बातें बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि baby conceive karne के लिए आपकी जो दिल से जो बहुत गहरी अर्ज होती है, बहुत ही ज़्यादा जो तीव्र इच्छा होती है, तो ये इच्छा होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप इसे एक स्ट्रेस के रूप में ले लेते हैं, आपको पता भी नहीं चलता है कि आपकी ये तीव्र इच्छा कब स्ट्रेस में बदल गई। तो आपको इस तरह की गलतियां नहीं करनी है। अगर आप बेडरूम में जा रहे हैं, हस्बैंड एंड वाइफ को baby का स्ट्रेस सबसे पहले नहीं लेना है। यह आपका पर्सनल टाइम है, यह आपका स्पेशल टाइम है, तो इस समय आप दोनों एक दूसरे के पसंद नापसंद को ज़रूर ध्यान में रखें कि आपके पार्टनर को कौन सी चीज़ें पसंद हैं, कौन सी चीज़ें पसंद नहीं हैं। आप उनको टाइम देना शुरू कर दें और जितना ज़्यादा आप उन्हें समय दीजिएगा, आप देखिएगा कि आपके रिश्ते भी बेहतर बनते जाएंगे और उनको एक सुकून महसूस होगा, आपके साथ अच्छा फील होगा एक दूसरे के साथ। तो ये कहीं ना कहीं आपकी क्वालिटी टाइम को इन्हेंस करते हैं और जब आपकी क्वालिटी टाइम इन्हेंस होती है तो आपके शरीर से एक हैप्पी हार्मोन रिलीज़ होता है जिसे हम लोग एंडोर्फिन कहते हैं। तो एंडोर्फिन जब रिलीज़ होता है तो आपके बहुत सारे ऐसे हार्मोन होते हैं जो कि ऑटोमेटिकली जो रिप्रोडक्शन का जो काम कर रही होती हैं वो अपना काम बहुत अच्छे से करती हैं। और कहा जाता है कि अगर आप प्रॉपर समय देंगे तो जो female जो पार्टनर होती हैं उनको भी कंप्लीशन मिलती है और उस कंप्लीशन को हम लोग ऑर्गेज़म बोलते हैं। और बहुत सारे रिसर्चेज में ये भी बताया गया है कि जब अगर किसी female को ऑर्गेज़म की प्राप्ति होती है तो एंडोर्फिन रिलीज़ होता ही होता है, साथ ही साथ कुछ ऐसे भी रिप्रोडक्टिव हार्मोन होते हैं जो कि काफ़ी एक्टिव हो जाते हैं, जो कि आपके एग को male के सेल से फर्टिलाइज करने में काफ़ी ज़्यादा सहायक होते हैं। जैसे मैं ऑर्गेज़म की अगर बात कर रही हूँ तो उस दौरान आपके प्राइवेट पार्ट से भी कुछ ऐसे लिक्विड रिलीज़ होते हैं जो कि आपको जो male के जो सेल्स होते हैं उनको एग तक पहुंचने में एक रास्ता प्रोवाइड करती है, एक पाथवे प्रोवाइड करती है, जिससे कि जो male के सेल्स होते हैं वो एग तक जल्दी से जल्दी और आसानी से पहुंच पाएँ। तो इससे आपके कॉन्सेप्शन में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी।
इसलिए आपकी क्वालिटी टाइम अच्छा होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये बातें हमेशा से ध्यान रखिएगा कि ये कोई जंग नहीं है, यहाँ पर कोई जीत नहीं है, कोई हार नहीं है, बस आप दोनों की आपसी अंडरस्टैंडिंग है, आप दोनों का स्पेशल टाइम है। तो इसको आप फुल एंजॉय करिए, अच्छे से एंजॉय करिए, जिससे कि हार्मोन अच्छे रिलीज़ हों। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब भी अगर आप रिलेशन प्लान करते हैं तो उस दौरान आपको अपने कमर के नीचे, जो फीमेल पार्टनर हैं उनकी मैं बात कर रही हूँ, उनको अपने कमर के नीचे एक या दो पिलो ज़रूर रखना चाहिए। बहुत सारे कपल की ये भी शिकायत होती है कि जब वो उनका जो मेल का जो सेल होता है, जो लिक्विड होती है वो डिस्चार्ज हो जाती है और बहुत सारा जो लिक्विड होता है वो आउट हो जाता है। तो उसके ऊपर मैं आपको यही बात बोलूँगी कि अगर आप तकिया रखेंगे तो फिर वो सारे प्रॉब्लम आपकी दूर होती जाएगी, इस तरह की कोई भी परेशानी नहीं होती है। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आपका रिलेशन प्लान करके हो जाए तो आपको leg up the wall position ज़रूर ट्राई करना है। अब ये leg up the wall position क्या है उसके ऊपर मैं बता दूं कि रिलेशन प्लान करने के बाद जिन लोगों को ये शिकायत होती है कि लिक्विड आउट हो जाता है, ये सारी परेशानियां भी leg up the wall position से दूर हो जाएंगी। और आपको जो फीमेल पार्टनर है उनको करना क्या है कि रिलेशन के बाद आपको अपने दोनों पैर को दीवार के सहारे थोड़ा 20-25 मिनट या आधे घंटे तक आपको टिका के रखना है। और अगर आप नहीं कर सकते हैं तो आप किसी भारी वस्तु का सहारा भी लेके ये काम कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि जो एग होती हैं उसको फर्टिलाइज़ करने के लिए जो मेल के सेल्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा सहायक मिलती हैं, काफ़ी ज़्यादा सहायता मिलती हैं। तो आप ये चीज़ें करके देखिए तो डेफिनेटली आपके कंसेप्शन के चांसेस बढ़ेंगे। Last but not the least, जब भी आपका रिलेशन हो जाए तो भूल कर भी तुरंत से बाथरूम मत जाइए, आधे घंटे का समय दीजिए। ये आधा घंटा आपकी क्वालिटी टाइम में ही इंक्लूड होता है, क्योंकि आ-, ये आधा घंटा आप एक दूसरे से बातें करके, अपनी फ्यूचर प्लानिंग करके या फिर कुछ भी अपनी कोई भी बातें करके आप अपने रिश्तों को मजबूत कर सकते हैं। और ये कहीं ना कहीं आपके रिश्तों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आजकल का जो सिनेरियो है बहुत ही भागदौड़ का जीवन चल रहा है। तो इस समय पति पत्नी को चाहिए क्या कि एक दूसरे की भावनाओं को समझें और बातचीत ज़रूर करें, क्योंकि ये आधा घंटा आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये आधा घंटा कब बीत गया और आपका leg up the wall position भी कंप्लीट होता जाएगा। ये सारी चीज़ें करके देखिए, डेफिनेटली आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और डेफिनेटली अगर भगवान ने चाहा तो आपको एक महीने के अंदर ही गर्भधारण होगा। अगर इस तरह की कुछ गुड न्यूज़ आपको आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे बताना मत भूलिएगा। कौन सी वीडियो आप देखना पसंद करेंगे वो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिए, अपने सजेशन ज़रूर लिखिए। और साथ ही साथ मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम है Twins my world, उसको भी ज़रूर विजिट करें और सब्सक्राइब कर ले। Thank you so much for watching Twins My World.